अस्सलाम वालेकुम, welcome in Warsia Urdu medium class. तो बच्चों यहाँ पर हमारा ये नवी जमात का तारीख का सबक है, सबक नंबर आठ, SANAT AUR TIJARAT, जिसके बारे में हम यहाँ पे सभी सवाल जवाब हल करेंगे। तो सबसे पहले हम सवाल पढ़ेंगे यहाँ दरसी किताब का नंबर वन का अलिफ, ज़ैल में से मुतबादल मुनासिब मुतबादल चुनकर बयान मुकम्मल करिए। तो पहला है 1948 में डैश के मकसद से इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन कायम की गई। तो जवाब बे है जो सही है, सनती मंसूबों को तवील मुद्दती कर्ज की फराहमी। दूसरा सवाल है भारत में डैश की सनत को सनराइज शोबा कहा जाता है। तो जवाब बे सही है, मोटर साजी का। तीसरा है टेक्सटाइल इंडस्ट्री कमीशन का अहम काम डैश है। तो कपड़े का मयार तय करने का काम, तो ये बे का जवाब सही है। चौथा सवाल है साइकिल साजी में डैश भारत का अहम शहर है। तो ये लुधियाना जो है वो अहम शहर है साइकिल के लिए। पांचवा सवाल है कि शहतूत के दरख्तों पर तहकीक डैश की सेरी बायोटिक रिसर्च लेबोरेटरी में की जाती है। तो कहाँ पे है ये? बेंगलोर में है। छठा सवाल है बचत गट और फलाही तंजीमों के ताउन से डैश की मदद करने वाली स्कीम मेगा मेगा क्लस्टर है। तो ये बुनकरों में है। अब यहाँ सातवां सवाल है कि रेशम की सन्नत का काम काज डैश वजारत के जेर इंसराम चलता है। तो बे में है टेक्सटाइल। आठवां सवाल, भारत की ट्रैक्टरों को डैश में बरामद नहीं किया जाता। तो दाल यहाँ पर जवाब है फ्रांस में। नौ सवाल, भारत ने आज़ादी के बाद डैश हासिल करने के मकसद से बरामदात को फरोग दिया, तो गैर मुल्की जर मुबादले को। तो यहाँ पे सब खत्म हो गए। अब इसका बे हम देखेंगे नंबर वन सवाल का। अब मंदरजा ज़ैल में से गलत जोड़ी पहचान कर लिखिए। अब यहाँ पे चार जोड़ियां दी हुई हैं, इनमें से ये जो तीसरा वाला है ये गलत जोड़ी है, जिसका जवाब हमने नीचे भी निकाल दिया है कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री कमीशन बुनकरों की फलाह व बहबूद। तो ये है इसका जो हमने इसे बाहर निकाल दिया है तीसरा वाला। अब सवाल दो, दी हुई हिदायत के मुताबिक सरगर्मी मुकम्मल कीजिए। तो अलिफ में है जदुल मुकम्मल कीजिए। तो पहला है भारत में दरामद होने वाली अशिया। भारत में दरामद होने वाली अशिया कौन सी है? मादनी तेल, कुदरती गैस, दवाइयाँ, खाद, मोबाइल, टीवी, मशीनों के पुर्जे, लोहा, लैपटॉप, जदीद फौजी साजों का सामान, जंगी तैयारे, तोपें, पिन डब्बी, पिंड पनडुब्बी होती है ना, जो पानी के अंदर चले जाती हैं, वो नाव, कश्तियाँ, मुसाफिर बरदार, हवाई जहाज़ और रेल के डिब्बे, इंजन, टेक, जदीद टेक्नोलॉजी, हस्ब ज़रूरत ग़िज़ाई अजनास, दालें, प्याज वगैरह। ये सारी जो है भारत में दरामद होने वाली अशिया हैं। और इसी का दूसरा सवाल है यहाँ पर, भारत से बरामद होने वाली अशिया। अब भारत से बरामद होने वाली अशिया कौन कौन सी हैं? तो चाय, कॉफ़ी, मसाले की अशिया, सूती कपड़े, चमड़े, जूते, मोती, कीमती हीरे जवाहरात, सीमेंट, नमक, हापुस आम, मोटर कारें, ट्रैक्टर, रेलवे इंजन, साइकिलें, ये सब हम जो क्या करते हैं, अपने देश से दूसरे देश में देते हैं। अब यहाँ पे अब यहाँ पे जवाबात वन है कि दर्जे ज़ैल तसव्वुराती खाके को मुकम्मल करिए। तो यहाँ पे तसव्वुराती खाके में भारत में रेशम की सनत इन रियासतों में बड़े पैमाने पर जारी है। किन में? तो जम्मू कश्मीर, आंध्र प्रदेश, मगरबी बंगाल, कर्नाटक में बड़े पैमाने पे पाई जाती है। अब दूसरा है यहाँ पे भारत में पाए गए मादनी दौलत की ज़खायर। तो क्या क्या है? मैंगनीज है, खाम लोहा है, मादनी तेल है, कोयला है, ये सब यहाँ पे मादनी दौलत की ज़खायर हैं। भारत की अहम बंदरगाहें हमें देखना है कौन कहाँ कहाँ पर है। तो मुंबई, कोलकाता, कोचीन और चेन्नई में है। अब नोट लिखना है हमें, बे है उसका। अब भारत की दरामद बरामद। तो पहले हम दरामद को देख लेते हैं। जवाब का पहला पॉइंट है, जो अशिया मुल्क में कम पैदा होती हैं या कभी उनकी कमी महसूस होती है तो उस वक्त हुकूमत या निजी सनत का दौरा अशिया गैर मुल्कों से मंगवाते हैं, उसे अशिया की दरामद कहते हैं। जिसे हम लेते हैं उसे दरामद कहते हैं। और दूसरा है कि सन्नती कारोबार में अशिया के कई हिस्से मुल्क में तैयार नहीं होते हैं, ऐसी चीज़ों को दरामद करना पड़ता है, यानी लेना पड़ता है। तीसरा पॉइंट है सन्नती अशिया और उनके लिए दरकार खाम माल को दरामद करना पड़ता है। चौथा पॉइंट, भारत की दरामदात में मशीनी पुर्जे, लोहा, मादनी तेल, दवाइयाँ वगैरह जो अशिया शामिल हैं। क्या क्या है देखिए, मशीनी पुर्जे, लोहा, मादनी तेल, दवाइयाँ वगैरह अशिया शामिल हैं। कुदरती आफात के ज़माने में ग़िज़ाई अजनास भी दरामद करना पड़ता है। अब इसका हम देखेंगे, अब दरामद हो गए, अब बरामद को हम देखेंगे हम क्या क्या दूसरे मुल्क से लेते हैं। तो मुल्क में जिन अशिया की पैदावार ज़रूरत से ज़्यादा होती है, ऐसी अशिया को मुल्क के बाहर के बाज़ारों में फ़रोख्त किया जाता है, ऐसे बरामद करना कहते हैं। यानी जो चीज़ें हमारे देश की हैं, जब हम उसको दूसरे जगह पे देते हैं, दूसरे मुल्कों में, उसे बरामद कहते हैं। तो ज़ायद ज़र्री पैदावार अभी भी बरामद की जाती हैं। इनमें मसाले की अशिया, सूती कपड़े, चमड़े, चाय, कॉफ़ी जैसी कई अशिया शामिल हैं। ट्रैक्टर, मोटर के साथ कई किस्म की मशीनी पुर्जे भी भारत बरामद करता है।
अब यहाँ पे दूसरा है कि सवाल मतलब हमें नोट लिखना है अंदरूनी मुल्क तिजारत पे। तो इसका जवाब का पहला पॉइंट है कि भारत के अंदरूनी इलाकों में वाक़ कारखानों और खेतों से हासिल होने वाली पैदावार को भारत के बाजारों में फरोख्त करना भारत की अंदरून मुल्क यानी दाखिली तिजारत है। दूसरा पॉइंट है अंदरून मुल्क तिजारत में कोयला, कपास, सूती कपड़े, चावल, गेहूँ, खाम, ये पटसन, लोहा, फौलाद, तलहन, शक्कर, नमक वगैरह अशिया शामिल हैं। तीसरा पॉइंट है कि अंदरून मुल्क तिजारत रेल के रास्तों, हवाई रास्तों, सड़कों से की जाती हैं। तीनों तरह से ये की जाती हैं। चौथा है पॉइंट, मुंबई, कोलकाता, कोचीन, चेन्नई की बंदरगाहों से भी अंदरून मुल्क की तिजारत होती है। अब अगला है यहाँ पे सवाल तीन, सबक की मदद से तसव्वुराती खाके तैयार कीजिए। तो भारत की सनतें हमें बताना है, भारत की सनतें क्या क्या है। तो अनाज की पैदावारी सनतें हैं, ज़र्रात पर मुनहसर सनतें हैं, कुदरत पर मुनहसर सनतें हैं, बड़ी सनतें भी हैं और दीगर सनतें भी हैं। तो अब अनाज की पैदावार में क्या क्या है? ज़र्री सनत, फलों की पैदावार, मवेशी पालन यानी जानवर वगैरह पालना, मुर्गी पालन, मछलियों का कारोबार और दूध का कारोबार। अब ज़र्रात पर मुनहसर क्या क्या है? तो यहाँ पे पटसन है, पटसन की सनत, खादी की सनत, कपड़े की सनत। अब कुदरत पर मुनहसर सनतें कौन कौन सी हैं? मादनी दौलत, जंगलाती दौलत, रेशम, नमक की सनत, दवा साजी की सनत। अब यहाँ बड़ी सनतों में क्या क्या है? मोटर की सनत, साइकिल की सनत और दीगर सनतों में क्या क्या है? तो सियाहत है, दस्तकारी है, चमड़े की सनत है, देही सनत है, सीमेंट की सनत वगैरह जो है ये दीगर सनतों में शामिल है। और आगे है यहाँ पर दरामद, भारत की दरामद बरामद। अब दरामद में क्या क्या है? बैरूनी मुल्कों से भारत ने खरीदा, क्या क्या खरीदा? यहाँ दरामद अशिया क्या क्या है? लोहा, मादनी तेल, खाद, दवाइयाँ, टेक्नोलॉजी, मशीनी पुर्जे। अब भारत से गैर मुल्कों को फरोख्त किया जाता है, क्या क्या वहां पे दिया जाता है, इसे बरामद कहते हैं। तो बरामदी अशिया क्या क्या है? चाय और कॉफी, सीमेंट, कीमती तंजे, मोतियां, चमड़े और जूते, सूती कपड़े यानी कॉटन के मटेरियल, मसाले की अशिया और मोटर और ट्रैक्टर वगैरह। अब यहाँ पर हमारा अगला सवाल तीन है कि मंदरजा ज़ैल बयानात की वजूहात के साथ वजाहत करिए। तो पहला सवाल है कि भारत में सियाहती सनत को फ़रोग हासिल हो रहा है। तो जवाब का यहाँ पे पहला पॉइंट है कि भारत में कई मुकामात पर मुख्तलिफ मज़ाहिब की इबादत गाहें और ज़ियारत गाहें वाक़ हैं। दूसरा पॉइंट, रजवाड़े यानी राजाओं के महल, किले, यादगारें, गार, नक्काशी के काम किए हुए कदीम वाड़े जैसे तारीखी मुकामात हैं। तीसरा पॉइंट है, हमारा मुल्क पहाड़ों, नदियों के संगम, जंगलात, बागात, समंदर के साहिल जैसे कुदरती हुस्न से मालामाल है। चौथा, ऐसे मुकामात पर सयाहों के लिए हुकूमत और निजी पेशेवरों की जानिब से मुख्तलिफ़ किस्म की सहूलियात फराहम की गई हैं। इस वजह से भारत में सियाहती SANAT को फ़रोग़ हासिल हो रहा है। और यहाँ पे सवाल दूसरा है कि हम यहाँ पर दूसरा सवाल देखेंगे, भारत के अवाम के रहन सहन और ज़िंदगी गुजारने का मयार बुलंद हो रहा है। अब कैसे बुलंद हो रहा है? तो जवाब का पहला पॉइंट है, भारत में हर साल मुख्तलिफ किस्म की SANAT व हरफत में इजाफा हो रहा है। दूसरा पॉइंट, भारत की अशिया बैनुल अक़वामी बाज़ारों में फ़रोख्त हो रही हैं। तीसरा पॉइंट है कि जदीद तरीकों और मशीनी औजारों से ज़राअत करने की वजह ज़र्री आमदनी बढ़ रही है। चौथा पॉइंट है कि ज़राअत और SANAT की तरक्की की वजह से रोज़गार के मौके बढ़ रहे हैं। इन तमाम तरक्कियों की वजह से भारत के अवाम का रहन सहन और तर्ज ज़िंदगी का मयार बेहतर हो रहा है। अब यहाँ सवाल चार है, मंदरजा ज़ैल सवालों के मुफस्सिल जवाबात लिखिए। पहला सवाल है कि ज़राअत के फ़रोग़ के लिए हुकूमत की कोशिशों का जायज़ा लीजिए। तो यहाँ जवाब है कि हुकूमत ज़राअत के फ़रोग़ के लिए मंदरजा ज़ैल कोशिशें करती है, जिसका पहला पॉइंट है कि देही इलाकों में बैंकों और इमदाद बाहमी अदारों की जानिब से किसानों को कर्ज दिया जाता है। दूसरा पॉइंट है, ज़राअत से मुताल्लिक इस्लाहात करने के ज़मन में पंचायत समिति की जानिब से तरबियत दी जाती है। तीसरा है, ज़र्री सैर और किसानों के इजलास मुनअक़िद किए जाते हैं। चौथा पॉइंट है कि किसानों को ज़राअत के औजार, बीज और खाद मुनासिब की बीज, यानी औजार है ज़राअत के औजार, बीज और खाद मुनासिब कीमत में मुहैया किए जाते हैं। पांचवा इसका पॉइंट है, ज़र्री यूनिवर्सिटियों की शोबा तौसी खिदमात की जानिब से किसानों की मिट्टी की शनाख्त करने और फलों के बाग, पौध खाने, माहीगिरी, मछलियों के कारोबार, मुर्गी पालन, भेड़ पालन, दूध का कारोबार वगैरह की तरबियत दी जाती है। छठा पॉइंट है कि ज़िली और अदारा बराए पेशा वराना रहनुमाई की जानिब से रहनुमाई की जाती है। सातवां पॉइंट है कि पैदावारी माल की ज़ख़ीरा अंदोज़ी के लिए गोदाम की तामीर के लिए हुकूमत माली इमदाद देती है। आठवां है पॉइंट के खेतों में तालाब बनाने और फसल बीमा तहफ़्फ़ुज़, ज़र्री पैदावार को ख़रीदने वगैरह मामलात में भी हुकूमत किसानों की मदद करती है। अगला सवाल है यहाँ पे दो, सियाहती शोबों से लोगों को किस तरह से, यानी जिस तरह से रोजगार मिलता है, इस पर रोशनी डालिए। अब यहाँ पर जवाब का पहला पॉइंट है यहाँ पर कि सियाहती मुकामात पर बहुत से सयाह आते हैं, इस वजह से मुकामी लोगों के बड़े पैमाने पर रोज़गार हासिल होता है। दूसरा पॉइंट है होटल, खाने के ठिकाने, लॉज, फल, सब्जी, तरकारी वगैरह फरोख्त करने वाले वगैरह को रोज़गार के मौके हासिल होते हैं। तीसरा है पॉइंट दस्तकारी और आर्ट्स के नमूनों की दुकानें सजाई जाती हैं। चौथा है कि सियाहती मुकामात पर रिक्शा, टैक्सी, घोड़े वालों को रोज़गार मिलता है। पांचवा है कि सयाहती मुकाम की मालूमात बहम पहुँचाने के लिए यहाँ पर गाइड होते हैं, गाइड को भी रोज़गार फराहम होता है। अगला सवाल है यहाँ पर तीसरा कि भारत में जंगलाती दौलत पर मुनहसर तिजारत की वजाहत कीजिए। भारत में अब यहाँ पर देखिए जवाब का पहला पॉइंट है कि दिया सलाई, यानी जवाब है कि भारत में जंगलाती दौलत पर मुनहसर दर्ज ज़ैल पेशे सनतें जारी हैं, जिनमें दिया सलाई, घरेलू इस्तेमाल के लिए दरकार लकड़ी की अशिया और सामान तैयार करने की सनत। अब दिया सलाई ये ये है माचिस की डिब्बी होती है ना, दिया सलाई, उसे माचिस की डिब्बी को कहते हैं। दूसरा है कि कागज, अखबारी कागज और पुट्ठे, यानी जो हम लोग लेते हैं जो कार्डबोर्ड वगैरह, उसे पुट्ठे वगैरह तैयार करने की सनत भी यहाँ होती है। तीसरा है रेशम, शहद, लाख, रंग काम के लिए दरकार खाम माल तैयार करने के पेशे। लाख यहाँ पे जो है ये एक चूड़ियों पे लगाने वाला एक किस्म का धात होता है जो बहुत प्यारा रंग लाल कलर का होता है, ये लाख उसे कहते हैं। चौथा पॉइंट है यहाँ पे अद्वियाती नबातात से दवाइयाँ तैयार करने के पेशे भी यहाँ है। पांचवा है कि इमारतों के लिए दरकार लकड़ियाँ, ईंधन के तौर पर इस्तेमाल करने के लिए लकड़ियाँ वगैरह के पेशे भी जारी हैं। अगला सवाल है यहाँ पर आखिरी चौथा, भारत में चमड़े की सनत पर नोट लिखिए। भारत में चमड़े की सनत पर नोट लिखना है तो जवाब है यहाँ पर कि पूरे भारत में चमड़े कमाने चमड़े कमाने का कारोबार किया जाता है, जिसका पहला पॉइंट है कि चमड़े से जूते चप्पल बनाने का बड़ा कारोबार है। दूसरा है नरम चमड़े से सजावट की मुख्तलिफ अशिया जैसे कि पर्स, जैकेट जैसी मुख्तलिफ चीजें तैयार करने का कारोबार भी किया जाता है। तीसरा पॉइंट है पूरे भारत में कुएं का पानी निकालने का मोट यानी बड़े बड़े बैग वगैरह तैयार करने की सनत भी जारी है। चौथा पॉइंट है कि सजावटी अशिया यानी जूते, चप्पल वगैरह भारत से बरामद करने का कारोबार भी बड़े पैमाने पर किया जाता है। भारत में आगरा, कानपुर, कोल्हापुर, चेन्नई, मुंबई में धारावी के मुकाम पर चमड़े की सनत बड़े पैमाने पर जारी है।
अब यहाँ पे सरगर्मी है बच्चों आपके लिए। पहली सरगर्मी है कि कामयाब सन्नतकारों की तस्वीरें जमा करिए। दूसरा है रोज़मर्रा इस्तेमाल की कौन सी अशिया आपके इतराफ़ में तैयार होती हैं और कौन सी अशिया बाहर से लाई जाती हैं, उसकी फहरिस्त मुरतब कीजिए। तो बच्चों, यह आपको अपने ओन से करना है तो इसकी एक फहरिस्त बनाइए, नोट बनाइए और उसे मुकम्मल करिए। तो बच्चों, यहाँ पर हमारे सबक के सभी सवाल जवाब मुकम्मल हुए। मैं उम्मीद करती हूँ अच्छे लगे आपको, और अच्छे लगे हो तो सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को, लाइक करिए और अपने URDU MEDIUM के दोस्तों में ज़रूर शेयर कर दीजिए बच्चों। और इस लेसन के मुतालिक कोई भी आपके जहन में डाउट्स हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछिए, मैं इंशाल्लाह ज़रूर जवाब दूंगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में कोई नए लेसन के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।